नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। आज हम बात करेंगे आपका सोमवार यानी कि 10 अप्रैल का मार्केट कैसा रहेगा और ग्रह स्थिति के अनुसार मार्केट की क्या स्थिति बनेगी वह मैं आप लोगों को बतलाऊंगी। साथ में आपका राशिफल क्या रहेगा इसके बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। जैसा आप सभी जानते हैं कि हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ Share Market की एस्ट्रोलॉजी में gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली, मंथली प्रेडिक्शन दिया जाता है। और इसमें आप लेवल जान सकते हैं, अप डाउन जान सकते हैं कि मार्केट कितना कितना डाउन जा सकता है, किस दिन तेज़ी किस दिन मंदी के योग बनेंगे, ये सारी स्थिति आप ग्रह स्थिति के अनुसार जान सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, और इसके बाद आज राशिफल क्या रहेगा वह बतलाऊंगी। और सारी गणनाएं जो रहती हैं एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती हैं। जब भी आप मार्केट में काम कर रहे हैं, मार्केट का रुख जरूर देखें और अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। इसके बाद आप ज्योतिष के टिप्सों को देख सकते हैं। और इसी के साथ जो है आपके लिए डिस्क्लेमर पढ़ना अति अनिवार्य है, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो जी हाँ दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। तो देखते हैं कि सोमवार के दिन पंचांग के अनुसार क्या स्थिति बनी हुई है, क्योंकि जो ग्रहों का परिवर्तन चल रहा है तो मार्केट में अभी हमें पिछले हफ्ते यानी कि कुछ तेज़ी देखने को मिली थी गुरुवार के मार्केट में, और इसके साथ Nifty, Bank Nifty दोनों में तेज़ी देखने को मिली। अब हम देखेंगे कि सोमवार के मार्केट में क्या स्थिति बनेगी। तो सबसे पहले पंचांग देखते हैं। तो सोमवार का दिन रहेगा 10 अप्रैल 2023। चंद्रमा जो है वृश्चिक राशि में है और अनुराधा नक्षत्र रहेगा एक बजकर तीस मिनट तक। इसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रभाव आ जाएगा और यह सारे दिन रहेगा और वृश्चिक राशि पूरे दिन रहेगी। लेकिन जो है भरणी नक्षत्र में बुध जो है रात को आ चुके हैं, यानी 8 तारीख की रात से जो है भरणी नक्षत्र में बुध प्रवेश कर चुके हैं। तो बुध ग्रह का प्रभाव भी हमको मार्केट में देखने को मिल सकता है और इनका प्रभाव क्या रहेगा मैं आ-, आगे आपको वीडियो में बतलाऊंगी। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कुंडली क्या कह रही है, जो सुबह की कुंडली बन-, बनी हुई है 9 बजे की। तो कुंडली के अनुसार यदि हम देखते हैं तो बुध, राहु और हर्षल का योग बना हुआ है मेष राशि में, और जो केतु हैं तुला राशि के हैं, मंगल मिथुन में है, शुक्र और चंद्र का केंद्र का योग बन रहा है। तो यह केंद्र का योग भी कई बार शुभ फल प्रदान करता है। इसके साथ शनि भी विराजमान है, सप्तम पे शनि की भी दृष्टि है और पंचम भाव जो कि मेन रहता है मार्केट के लिए, यहाँ पर सूर्य और गुरु की दृष्टि पड़ रही है। तो अब इनका क्या प्रभाव रहेगा, इसके प्रभाव से हम देखेंगे कि मार्केट किस दिशा में जा सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, जो है ग्रह स्थिति के अनुसार मार्केट की स्थिति आप लोगों को बतलाऊँगी। सबसे पहले हम देखेंगे राशिफल क्या रहेगा। तो राशिफल यदि हम देखते हैं तो सबसे पहले जो है मेष राशि वालों के लिए कुछ हानि का योग बना हुआ है, यानी कि मिश्रित योग है आपके लिए, तो लाभ मिलते ही आप मार्केट से बाहर हो जाएं, नहीं तो नुकसान उठाना पड़ सकता है। वृषभ राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। मिथुन राशि वालों के लिए हानि का योग बना हुआ है। कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। सिंह राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। कन्या राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। इसके साथ तुला राशि वालों के लिए लाभ का योग है और वृश्चिक राशि वालों के लिए हानि का योग बना हुआ है। धनु राशि वालों को हानि का योग है। इसके बाद आती है आपकी मकर राशि। तो जी हाँ दोस्तों, मकर राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना है, पूर्ण लाभ का योग है। कुंभ राशि के लिए लाभ का योग है और मीन राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ है। तो जिन राशि वालों को लाभ के योग बने हैं वे सभी राशि वाले काम करके जो है लाभ प्राप्त कर सकते हैं और जिनको हानि है वह बहुत ही सोच विचार के काम करें, वरना हानि उठानी पड़ सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार ही गणनाएँ दी जाती हैं। जैसे कि मैं लेवल निकालती हूँ और उसके जो वीडियो रहते हैं वह भी आप लोगों को शॉर्ट के रूप में देती हूँ। तो जिस प्रकार से टारगेट निकाले जाते हैं आपके गोल्ड में, सिल्वर में, क्रूड में, उस तक जो है मार्केट आपका पहुँचता है। और जो है बहुत से लोगों का अनुरोध है कि क्या आप इसमें जो है सेल वगैरह भी करवाती हैं, विक्रय करवाती हैं या, तो आप इसके लिए जानकारी कार्यालय के नंबर पर ले सकते हैं कि किस प्रकार से हम एस्ट्रोलॉजी के बेस पे इसमें काम कर सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, और हमारी जो रिपोर्टें रहती हैं सब चार्जेबल रहती हैं। जन्म पत्रिका जो लोग दिखलाना चाहते हैं तो वह भी चार्जेबल रहती है, क्योंकि जन्म पत्रिका दिखलाने से आपको कुंडली से यह योग पता चल जाता है कि आपको मार्केट में काम करना चाहिए या नहीं। यदि मार्केट में हानि के योग हैं तो हम बिल्कुल काम नहीं करना चाहिए, अपना पैसा ख़राब नहीं करना चाहिए, क्योंकि पैसा व्यक्ति बहुत मेहनत से कमाता है। और जब तक आपको मार्केट का पूरा ज्ञान ना हो, इस क्षेत्र में काम ना करें, पूरा बहुत सोच विचार कर ही इस क्षेत्र में कदम रखें। अब हम देखेंगे कि जो है सोमवार के मार्केट की ग्रह स्थिति क्या बनी हुई है। तो Nifty में सबसे पहले हम देखेंगे कि Nifty में क्या हो सकता है। तो यदि जो है सौ शुक्र गुरुवार का जो मार्केट आपका बंद हुआ था छः अप्रैल का, सत्रह हज़ार पाँच सौ निन्यानवे पे ये बंद हुआ था और उस दिन मार्केट में कुछ तेज़ी देखी गई थी। इसके साथ अब हम देखते हैं कि सोमवार के मार्केट में क्या स्थिति बन सकती है। तो ग्रह स्थिति के मार्केट के अनुसार जो है मार्केट में हमें कुछ तेज़ी के योग ही समझ में आ रहे हैं। और इसके साथ यदि हम देखेंगे तो आपके मार्केट में जो है Nifty के लिए लगभग आप ये मान लीजिए लगभग नब्बे पॉइंट से लेकर के लगभग ढाई सौ तीन सौ पॉइंट के बीच में भी काम हो सकता है। इसके साथ जो है हम Nifty और बैंक Bank Nifty के लिए देखते हैं तो बैंक Nifty में भी जो है कुछ हमें तेज़ी ही देखने को मिल सकती है और इसके साथ उसमें जो काम के योग बन रहे हैं, लगभग आप मान लीजिए कि 250 से लेकर के लगभग 520-30 पॉइंट के बीच में कार्य हो सकता है। तो इस प्रकार से Nifty और Bank Nifty में कार्य के योग मैंने आपको बतलाए और इसके साथ एक वीडियो और बना रही हूँ जिसमें कि आप गोल्ड, सिल्वर, क्रूड में क्या हो सकता है इसके बारे में जान सकते हैं। उस वीडियो को भी देखना ना भूलें जो लोग कमोडिटी में काम करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यह जानकारी मैंने आपको एस्ट्रोलॉजी के बेस पे दी है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।